Hello my dear friends, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल civil engineering chapterwise में। ये हमारा कंटिन्यूस पार्ट है contractorship का। अभी तक हम contract के बारे में basic concept of contract, essentials of contract and types of contracts, इन सभी को कवर कर चुके हैं। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम tender, tender notice, earnest money, security deposit and retention money, इन सभी टॉपिक को इस वीडियो में हम कवर करेंगे। ओके, वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर देखिए क्योंकि ये थ्योरेटिकल जो हमारा चैप्टर है ये भी काफ़ी नंबर का हमारे एग्जाम में आता है और इसको कैसे आपको परफॉर्म करना है एक बार वीडियो पूरी देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। Tender क्या होता है? आप सभी ने इसके बारे में कई बार सुना होगा। Tender क्या होता है? Tender is an offer in writing for execution of certain specified work or for supply of material subjected to certain terms and conditions such as rate, time limits, etcetera. Okay, इसमें क्या बताया गया है, ये एक रिटन डॉक्यूमेंट होता है जिसमें कोई भी काम जो हो रहा हो या फिर किसी भी मटेरियल की सप्लाई हो, इस सबको टर्म्स एंड कंडीशन के साथ मेंशन किया जाता है। ओके, जैसे आपको कोई घर बनवाना है तो उसका आप Tender निकालते हैं कि मुझे ये घर बनवाना है, इसमें एक बेडरूम होगा, एक किचन होगा, एक हॉल होगा और जो आपके बाथरूम और वाटर क्लोजेट है वो तो सभी में होते हैं। तो वो स्पेसिफिकेशन जो आपने बताई है और वो आपको किस मटेरियल में चाहिए, आपको वुडन में घर चाहिए, कंक्रीट में चाहिए, ब्रिक वर्क में चाहिए, स्टोन वर्क में चाहिए, कैसा आपको घर चाहिए, या फिर किसी भी दो कंपाउंड का मिक्सचर चाहिए, तो वो सभी आपको स्पेसिफाई करके एक Tender निकालना होता है, तो उसको बोलते हैं Tender. ओके, अब आगे देखते हैं, depending upon types of contract, contract के टाइप पे हमारा Tender भी डिपेंड करता है। जैसे आइटम रेट Tender, जैसे हमारा आइटम रेट contract होता था वैसे ही आइटम रेट Tender है। Lump sum tender, cost plus tender, labour tender and demolition tender. Okay, ये अलग-अलग टाइप के हमारे Tender होते हैं। ओके, अब Tender में आगे जाने से पहले हम देखते हैं बिफोर इनवाइटिंग Tender, Tender को इनवाइट करने से पहले एन आर्किटेक्ट और engineer has to see that following particulars are ready. तो आर्किटेक्ट और इंजीनियर को ये स्पेसिफाई करना होता है कि हमारे पास जो काम है वो रेडी है या नहीं है। वो काम क्या है? फर्स्ट है हमारा कंप्लीट प्लान। हमारे पास कंप्लीट प्लान होना चाहिए। Specifications and details of the work are ready in all respects. Okay, सभी चीज़ हमारे पास कंप्लीट हो कि हमें क्या बनाना है, क्या हमारा प्लान है, उसमें स्पेसिफिकेशंस क्या है, उसकी डिटेल्स पूरी कंप्लीट हमारे पास मौजूद होनी चाहिए। ठीक है, फर्स्ट चीज़ तो ये। Second, bill of quantities of various items are fairly accurate. जो आइटम्स वहाँ पे यूज़ होंगे उनका बिल हमारे पास होना चाहिए, यानी बिल का मतलब है उसका प्राइस रेट हमारे पास होना चाहिए। ठीक है, कि कितना क्वांटिटी वो लगेगी और कितना उसका प्राइस होगा। नेक्स्ट हमारे है necessity conditions regarding the manner in which entire work is to be executed are checked and correct. जो भी हमारी नेसेसिटी कंडीशंस होंगी उन सबको अच्छे से फॉलो किया जाएगा या नहीं, वो भी इसमें इन्वॉल्व होती है। ठीक है, the contractor interested in submitting his tender has to make a thorough study of plan, specification of works to be executed and also the terms and conditions etcetera. तो जो भी Tender, जो भी कॉन्ट्रैक्टर आपके Tender को एक्सेप्ट करता है, जैसे आपने Tender निकाला, ये घर आपको बनाना है और आपको स्टोन वर्क और वुडन वर्क इसमें मिक्स करवाना है, और मैं कॉन्ट्रैक्टर हूँ, मैं आपके Tender को अच्छे से पढ़ूँगा, उसमें क्या ड्राइंग दी है, क्या डिटेल्स हैं, क्या स्पेसिफिकेशंस है, उन सभी को अच्छे से पढ़ने के बाद ही मैं अप्लाई करूँगा, आपके पास प्रपोजल सेंड करूँगा। ठीक है, तो ये इसमें बताया गया है। ये था हमारा Tender. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल civil engineering chapterwise को आप सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि मेरे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा और आप उसका बेनिफिट ले सकेंगे। अब आते हैं Tender फॉर्म और Tender डॉक्यूमेंट। ये क्या होते हैं tender document? The tender received from a various tenders और contractors are to be compared and a comparative statement is to be prepared before allotting work to a particular contract. इसका मतलब क्या है, जैसे ही आपने Tender को रिलीज़ किया कि आपको घर बनवाना है, वुडन और स्टोन वर्क उसमें करवाना है, ठीक है, तो आपके पास काफ़ी सारे कॉन्ट्रैक्टर का ये आप ही से आपके पास काफ़ी सारे जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं वो आपके पास एप्लीकेशन सेंड करेंगे, जिसको बोलते हैं प्रपोजल और ऑफर, ठीक है, वो आपको ऑफर भेजेंगे। जैसे 10 आपके पास कॉन्ट्रैक्टर आए और उन सभी ने आपके पास ऑफर किया कि मैं आपका काम ऐसे करके दूंगा, दूसरा बोलेगा मैं आपका काम जल्दी करके दूंगा और कम पैसे में करके दूंगा, तीसरा कुछ और अपनी स्पेसिफिकेशन, अपनी क्वालिटी आपको बताएगा, ठीक है। तो ये आपको अलग-अलग फॉर्म में अप्लाई करेंगे और आपको उसमें से चूज़ करना है आपको किसके साथ काम करना है या फिर किसको काम देना है, ठीक है। In order to have a common base for the comparison of tender, each tenderer is supplied with the specified form known as tender form, okay, which should be include the following note, following details. अब इन सबको एक साथ, जैसे अब अलग 10 हमारे पास कॉन्ट्रैक्टर है तो वो सभी एक अलग-अलग फॉर्मेट में अपनी एप्लीकेशन, अपने ऑफर आपको भेजेंगे, तो उसको सबको अवॉइड करके एक कॉमन इसका फॉर्मेट बनाया गया है जो कि होता है पर्टिकुलर ऑफर लेटर और पर्टिकुलर आपका फॉर्म होता है, उसको बोलते हैं Tender फॉर्म, ठीक है। उसको फिल करके सभी कॉन्ट्रैक्टर आपके पास सेंड करेंगे, ठीक है। वो होगा उनका ऑफर कि वो क्या करेंगे। अब उसमें क्या-क्या मेंशन होता है फॉर्म में। फर्स्ट होता है notice inviting tender in the name of owner और डिपार्टमेंट, ओके, जिस डिपार्टमेंट का वो Tender है उसका नाम उस पर लिखा होता है। Letter of tender acceptance from the contractor, okay, contractor का जो एक्सेप्टेंस लेटर है वो उसमें मेंशन होता है। Earnest money, Earnest money क्या होता है ये आगे मैं अच्छे से डिटेल में आपको समझाऊंगा। Earnest money to be deposited by the tenderer और contractor along with the tender, जो भी उसने Earnest Money यानी कि कुछ पैसा उसको जमा करना पड़ता है Tender को एक्सेप्ट करने से पहले, ठीक है, तो वो होती है Earnest Money. अब होती है Security Deposit, कुछ Security Deposit, सिक्योरिटी पैसा भी उसमें जमा करना पड़ता है तो वो भी उसमें मेंशन होता है। General specifications of all items of works, तो जितने भी अलग-अलग हमारे जनरल स्पेसिफिकेशंस हैं अलग-अलग काम के वो भी इसमें मेंशन होते हैं। फिर आता है article of agreement and special conditions और any should be included in the tender form, okay, जितनी भी हमारी सहमति होती है, जितनी भी उसमें रिजेक्शंस होते हैं या प्रोहिबिशंस होते हैं तो वो सभी इसमें मेंशन की जाती हैं, okay. Other information regarding contractor is aware of the conditions, details of loans, estimate, condition, contract etcetera. तो जितनी भी उसमें अलग-अलग कंडीशंस हमारे Tender में होती है वो सभी इसमें इंक्लूड होती हैं। जैसे कि कोई भी जो काम किया जा रहा है, अगर पैसा नहीं है तो उसका लोन पे काम किया जा रहा है या नहीं, ठीक है, वो सारी चीज़ें इसमें मेंशन होती हैं। ओके, तो ये चीज़ें इकट्ठी होके बोला जाता है इनको Tender फॉर्म या फिर Tender डॉक्यूमेंट। ठीक है, आइए अब देखते हैं Tender Notice. Tender Notice क्या होता है? Procedure of issuing tender notice, इसको इशू करने का एक प्रोसीजर होता है। As already stated, public tender should invariably be invited by giving an advertisement in the regional and English language in local newspaper having large coverage in the prescribed form of the department. Okay, इसमें क्या बताया गया है, जो भी नोटिस या फिर Tender निकाला जाता है इसको बोला जाता है notice inviting tender, N I T. Okay, notice inviting tender, N I T, notice inviting tender उसको बोला जाता है। जिस भी डिपार्टमेंट, जैसे आप पीडब्ल्यूडी वर्क में काम कर रहे हैं तो आपको कोई कंस्ट्रक्शन करवाना है तो आप उसका Tender निकालेंगे। ठीक है, जैसे फ्लाईओवर आपको कंस्ट्रक्शन करवाना है तो उसका नोटिस इनवाइटिंग Tender आप निकालेंगे। उस एडवर्टाइजमेंट को आप रीजनल जो भी न्यूज़पेपर है या फिर इंग्लिश लैंग्वेज का न्यूज़पेपर है, लोकल न्यूज़पेपर, उसमें उसको निकलवाएंगे। ठीक है, ताकि सब कोई उसको पढ़ सके और जो भी उसमें इंटरेस्टेड है अपना प्रपोजल वो सेंड कर सके। ठीक है, the tender notice should include the following information. जो भी Tender Notice होगा उसको उसमें क्या-क्या इंफॉर्मेशन दी जाती है। फर्स्ट होती है नेम ऑफ द एजेंसी और डिपार्टमेंट इनवाइटिंग Tender. तो जिस भी डिपार्टमेंट का नोटिस होता है उसका नाम होता है। जैसे आप पीडब्ल्यूडी में काम करते हैं तो पीडब्ल्यूडी नोटिस इनवाइटिंग Tender ये उसमें लिखा होता है। ठीक है, नेम ऑफ वर्क, जो भी काम उसमें किया जा रहा है वो, एंड एग्जैक्ट लोकेशन, उसकी लोकेशन कहाँ पे काम की होगी वो भी इसमें मेंशन होता है। फिर आता है third, estimated cost of work, estimated cost काम की वो उसमें मेंशन होती है। टाइप ऑफ, टाइप और category of contractor eligible to tender of work, तो इसमें कॉन्ट्रैक्टर कैसे कैसे एलिजिबिलिटी वो भी उसमें मेंशन की जाती है कि आप अगर ये एक एलिजिबिलिटी फुलफिल करते हैं तो आप इसको फिल कर सकते हैं। ठीक है, अब आता है टाइम ऑफ कंप्लीशन, टाइम उसमें मेंशन होता है कि छः महीने, एक साल, दो साल में आपको ये काम करके देना है, वो भी इसमें मेंशन होता है। The cost of blank tender form, blank tender form की जो कॉस्ट है वो भी इसमें मेंशन होती है। Specification of works and condition of contract, जो भी इसमें कंडीशंस होती हैं, स्पेसिफिकेशंस होती हैं वर्क की, वो भी इसमें मेंशन होती है।
Place date and time of acceptance of tender. तो जब भी Tender को एक्सेप्ट किया जाता है तो उसकी डेट एंड टाइम वो भी इसमें मेंशन होती है। जब Tender खुलता है यानी कि ओपन किया जाता है वो भी इसमें मेंशन होती है date and time. Earnest money to be deposit along with the tender, जो भी Earnest Money उसमें डिपॉजिट होती है वो भी इसमें मेंशन की जाती है। Security Deposit जो पे किया जाता है वो भी इसमें मेंशन होती है। Validity and right to reject any और all tenders and name of authority accepting tender. तो जो भी अथॉरिटी उसको एक्सेप्ट करती है Tender को उसका नाम, जो भी उसमें रिजेक्शंस किए जाते हैं, जो भी उसमें एक्सेप्टेंस किए जाते हैं, वो सभी कंडीशंस टर्म्स उसमें मेंशन की जाती हैं। ठीक है, तो इसको बोला जाता है Tender Notice. उसमें ये सारी चीज़ें हमारी इंक्लूड होती हैं। ओके, आइए आगे चलते हैं। अब आता है submission of tender and deposit of earnest money. Okay, जैसे ही Tender को निकाला गया न्यूज़पेपर में, अब मैं उसको फिल करना चाहता हूँ, मैं उसमें इंटरेस्टेड हूँ उस काम को करने में, तो अब मैं उसका फॉर्म को भर के वहाँ पे अप्लाई करूँगा। कैसे? According to the directions given in the notice. तो जैसे भी नोटिस उसमें दिया जाता है नोटिस के अकॉर्डिंग, तो मैं एक कॉन्ट्रैक्टर हूँ और वहाँ पे उसको सबमिट करूँगा उस टर्म्स एंड कंडीशन के अकॉर्डिंग। अगर वो मुझे सेटिस्फाई करती हैं, मुझे अच्छा लगता है काम करना, तो मैं वो काम करूँगा। ठीक है, फॉर्म भर के मैं वहाँ पे सबमिट करूँगा बिफोर डेट, जो लास्ट डेट होती है उससे पहले। ठीक है, बिफोर, और उसमें जितने भी हमारे साइन होते हैं, विटनेस होते हैं, उन सब के फॉर्मेलिटीज़ पूरी करने के बाद ही उसको भरा जाता है। ठीक है, फिर है before that he has deposit the earnest money, जो कि हमारी होती है यूजुअली 2.5%, यानी कि ढाई परसेंट हमारी यूजुअली Earnest Money होती है टोटल कॉस्ट की। Okay, in the manner prescribed in PWD form 6। PWD के फॉर्म 6 में ये मेंशन किया गया है कि ढाई परसेंट हमारी Earnest Money होती है। 1 से 2% हमारी जनरली हम यूज़ करते हैं। जैसे मान लीजिए आपका 1 लाख का कोई काम है और आपको Earnest Money जो डिपॉजिट करनी है, 1 लाख के काम पे आपको 1 से 2% यानी कि एक हज़ार वन के आपको पैसा वहाँ पे जमा करना होगा Earnest Money के तौर पे। ओके, 1 से 2 के। ओके, अब चलते हैं Earnest Money, जिसके बारे में हम अभी तक डिस्कस करते आए हैं। इसको डिटेल में अच्छे से यहाँ पे हम देखेंगे क्या होती है earnest money. Earnest money is an assurance और गारंटी। ये एक टाइप का अश्योरेंस होता है और गारंटी होती है in the form of cash, cash की फॉर्म में, on the part of the contract for the For to keep open the offer for consideration and to confirm his intention to take up the work accepted in his favour for execution as per terms and condition in the tender. इसमें क्या बताया गया है, ये एक टाइप का गारंटी होता है। जैसे आपने काम दिया और मुझे काम दिया, तो मेरे मैं आपके पास एक Earnest Money डिपॉजिट करूँगा, ठीक है। उसका काम क्या होता है कि मैं अगर अच्छे से काम नहीं करूँ तो वो आप जब्त कर लेंगे पैसा, जितना भी Earnest Money होगा वो एक टाइप की सिक्योरिटी होती है, वो आप जब्त कर लेंगे कि आपने काम अच्छे से नहीं कर रहे हो या फिर काम आप डिले कर रहे हो या फिर जो काम आप कर रहे हो वो आपके टर्म्स एंड कंडीशन के अकॉर्डिंग नहीं है, ख़राब काम कर रहे हो, तो भी आप उस पैसे को जब्त कर सकते हो, ओके, फॉरफिट उसको कर सकते हो। Generally 1 to 2.5% of the estimated cost of the project. तो हमारी Earnest Money होती है 1 से 2.5%, ठीक है, टोटल एस्टिमेटेड कॉस्ट जो प्रोजेक्ट की है उसका परसेंटेज होता है ये, okay. In case where a tenderer fail to commence the work awarded to him, the earnest money is forfeited to government. No interest is payable upon the earnest money to the contractor. Okay, जैसा कि मैं कॉन्ट्रैक्टर हूँ, मैं अगर आपका काम आपकी टर्म्स एंड कंडीशन के अकॉर्डिंग नहीं कर पाता हूँ, ओके, तो आपको हक है कि आप उस Earnest Money को जब्त कर लीजिए, गवर्नमेंट के पास उसको दे सकते हैं, ठीक है। जो भी इंटरेस्ट उस पर बनता है वो भी आप मुझे नहीं देंगे, ठीक है। तो ये उसमें कंडीशंस होती हैं। Earnest money given by all the contractor except the three tender should be returned within a week from the date of receipt of the tender. इसमें क्या बताया गया है, जैसे कि आपने Tender निकाला और आपके पास 10 कॉन्ट्रैक्टर आते हैं अलग-अलग अपना प्रपोजल लेके, ठीक है। तो जो सबसे कम अमाउंट में आपका काम करके देगा तो आप जनरल सी बात है उसी को ही Tender देंगे, ठीक है। जैसे 1 लाख का प्रोजेक्ट है तो मैं उसको बोलता हूँ मैं अपना मार्जिन लगा के उसको 1.10 में कंप्लीट कर देता हूँ। ऐसे ही सेकंड कॉन्ट्रैक्टर है वो बोलता है मैं 1.20 में कंप्लीट कर दूंगा, थर्ड 1.40 में, 1.35 में, 1.12 में। तो जो भी आपको सबसे कम पैसे में कंप्लीट करके देगा काम उसको आप Tender देंगे। तो ये सिंपल बात है। तो फर्स्ट काम क्या होता है, सबसे 3 जो लोवेस्ट प्रपोजल होते हैं, कम इनकम सॉरी कम जो कॉस्ट आपको ऑफर करते हैं उनको आप चूज़ कर लेते हैं, ठीक है। सबसे कम 3 जो होती हैं लोवेस्ट कॉस्ट वाले उसको आप चूज़ करेंगे। बाकी जितने भी हमारे कॉन्ट्रैक्टर होते हैं उनकी Earnest Money आप वापस कर देते हैं विद इन वीक।
जैसे ही एक्सेप्टेंस होता है, कॉन्ट्रैक्टर को Tender मिलता है, सारी चीज़ अप्रूव हो जाती है, तो एक हफ्ते के अंदर अंदर सभी का Earnest Money आपको वापस करना होता है। ठीक है, तीन को छोड़ के, जो भी तीन लोवेस्ट होते हैं उनको छोड़ के बाकी सबका आपको वापस करना होता है Earnest Money. अब आती है earnest money of the second and third lowest tenderer should be returned within 15 days of the acceptance of the tender. तो जो आपके सबसे कम तीन होते हैं, जो लोवेस्ट कैटेगरी में होते हैं, उनका सेकंड और थर्ड जो होता है उसको आप अगले पंद्रह दिन के अंदर वापस कर सकते हैं Earnest Money. ठीक है, हम ये तीन को क्यों रखते हैं, क्योंकि अगर जो सबसे कम प्राइस देने वाला कॉन्ट्रैक्टर हो उसमें कुछ अगर प्रॉब्लम है, कुछ वो अपनी एलिजिबिलिटी फुलफिल नहीं कर पाता है, तो हम सेकंड का ऑप्शन ले सक-, लेते हैं, फिर उस सेकंड भी नहीं तो थर्ड का ऑप्शन लेके चल सकते हैं। तो अगर फर्स्ट ही सारी एलिजिबिलिटी पूरी करता है तो हम फर्स्ट को contract दे के और बाकी सेकंड को अगले पंद्रह दिन के अंदर उसकी Earnest Money वापस कर देते हैं। ये रिफंडेबल होती है Earnest Money. ठीक है, अब है the earnest money of the lowest tenderer whose tender is normally accepted, ठीक है, is retained by the department. तो जो सबसे कम की बोली लगाता है उसका Tender एक्सेप्ट हो जाता है और उसको ही रिटेन करके रख लिया जाता है as a security deposit. Security deposit के तौर पे ही उसको रख लिया जाता है। ठीक है, तो ये होता है हमारा Earnest Money. तो उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो कमेंट करके मुझे बताइए, कुछ और आपको अच्छे एग्जाम्पल के साथ मैं इसको समझाने की कोशिश करूँगा। अब आता है security deposit. Security deposit is an amount of money which shall be deposited by the contractor whose tender has been accepted in order to render himself liable to department to pay compensation amounting to the part of whole of his security deposit if the work is not carried out according to the specification, time limits and conditions of the contract. Okay, तो जैसे ही आपने, आप मेरे पास Tender एक्सेप्ट हो चुका है, मेरा Tender एक्सेप्ट हो चुका है, ठीक है, मुझे contract मिल चुका है, अब मैं काम करना स्टार्ट करता हूँ। तो काम करने से पहले Earnest Money तो मैंने आपको दी है, Earnest Money के साथ साथ मैं आपका Security Deposit भी एक्स्ट्रा देता हूँ। ठीक है, वो Earnest Money के साथ ही ऐड हो जाता है। ठीक है, उस टोटल को Security Deposit फिर बोला जाता है। अगर मैं काम अच्छे से नहीं करता हूँ, टाइम पे काम नहीं करता हूँ, या फिर काम ख़राब करता हूँ, क्वालिटी के अकॉर्डिंग नहीं करता हूँ, जो भी उसमें डिज़ाइन स्पेसिफिकेशंस है उसके अकॉर्डिंग मैं अगर काम नहीं करता हूँ, तो ये सारी कंडीशंस उस पर अप्लाई होती हैं। तो आप उस सिक्योरिटी जो डिपॉजिट है उसको जब्त कर लेंगे, ठीक है, और आप जो भी कॉन्ट्रैक्टर है उसको वहाँ से काम से निकाल देंगे, ठीक है। After acceptance of the tender of a contractor, the earnest money which has deposited at the time of tender is treated as a part of security money. Okay, जो भी Earnest Money है उसको ही हम Security Money के टाइप में रिटेन करके अपने पास रखते हैं। And the additional amount of security money is deducted from the progressive bill. तो आगे जो भी काम होता रहता है उसका बिल जो पास होएगा तो उस बिल में से हम कुछ अमाउंट उसमें से कट करके अपने पास सबमिट करके रखते हैं, रिटेन करके रखते हैं as a security. The security deposit is refundable to the contractor after prescribed maintenance period is over. जैसे ही हमारा प्रोजेक्ट कंप्लीट होता है और उसके बाद एक दो साल का जो मेंटेनेंस पीरियड होता है उस पीरियड के बाद हम उसको जो Security Deposit है वापस कर देते हैं कॉन्ट्रैक्टर को, ठीक है। ये प्रिस्क्राइब्ड जो हमारा मेंटेनेंस पीरियड है हर एक जगह पे अलग-अलग होता है, रोड का केस में अलग होता है, बिल्डिंग का केस में अलग होता है। तो जैसे ही वो टाइम पीरियड कंप्लीट होता है, हमारा प्रोजेक्ट कंप्लीट होता है, तो हम उसको वापस कर देते हैं उसका Security Deposit, ठीक है। In order to afford relief to the contractor, a percentage, normally 50% of security money is refunded for the portion of work which has been completed and those and whose maintenance period is over. Okay, कुछ अगर रिलीफ देना है हमें कॉन्ट्रैक्टर को, यानी कि अगर कॉन्ट्रैक्टर के पास पैसा कम हो जा रहा है और उसको प्रॉब्लम आ रही है पैसा अर्न करने में, कहीं से इकट्ठा करने में, तो हम उसको 50% सिक्योरिटी दे भी सकते हैं ताकि उसको कुछ बर्डन कम हो और अपना काम वो जारी रख सके, ठीक है। तो ये था हमारा Security Deposit. अब आता है इसमें topic retention money. Whenever any claims for payment of a sum of money arises out or under the contract against the contractor, the engineer in charge is entitled to withhold the and have lien to retain some and sums in whole or a part from security deposit till finalizing or adjustment of any sum claim. ये क्या होता है, ये एक नॉन कंपलसरी फॉर्म होती है पैसा की, जो कि कंपल्सर नहीं होता है इंजीनियर इंचार्ज जो वहाँ पे होता है उसके अंदर ये काम होता है। ओके, जैसे कोई कॉन्ट्रैक्टर, मैं कॉन्ट्रैक्टर हूँ, मुझे अगर पैसा लगाने में प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, तो इंजीनियर इंचार्ज के पास ये पावर होती है कि कुछ पैसा वो उसको सिक्योरिटी में से दे सकता है और कुछ वो अपने पास रखेगा रिटेन करके, ठीक है, तो वो होती है Retention Money. ठीक है, कोई डिस्प्यूट वहाँ पे होता है, कोई सम अगर पैसा कॉन्ट्रैक्टर लेना चाहता है बीच में, तो उसमें से उस पैसे को दिया जा सकता है। ठीक है, this has not compulsory, compulsory नहीं होता है, and very rarely rises out of contract. तो contract में काफ़ी रेयरली ये टर्म यूज होती है Retention Money, क्योंकि ये रेगुलरली टर्म्स नहीं है हमारे किसी भी Tender या contract की। It has no relation with the tendering amount, जो भी टेंडरिंग अमाउंट है उससे इसका कोई रिलेशन नहीं होता, कोई इसकी परसेंटेज नहीं होती है। ये इंजीनियर इंचार्ज पे डिपेंड करता है, ओके, कि उसको कितना पैसा देना है, तो जितना ज़रूरत हो वो दे भी सकता है और नहीं भी दे सकता, कोई भी कंपलसरी ये नहीं होता है। ठीक है, depend upon amount of claim against a contract. जो कॉन्ट्रैक्टर डिमांड करता है तो उसके अकॉर्डिंग उसको वो पैसा दे भी सकते हैं और नहीं भी। ये सारी चीज़ जो पावर होती है वो इंजीनियर इंचार्ज की होती है। ओके, तो ये था हमारा Retention Money. उम्मीद करता हूँ ये आपको वीडियो अच्छी लगेगी। काफ़ी कंसेप्चुअल है, थोड़ा सा बोरिंग भी फील हो सकता है, कोई नहीं, एक बार देखिए, दो बार देखिए, बट 101% है, आप इसमें अच्छे नंबर लेके आएँगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक तो बनता है, प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब तो करना आप भूलिए नहीं। जितना ज़्यादा सब्सक्राइब करेंगे उतना ही बेनिफिट आपको भी होगा, आपके साथियों को भी होगा। अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में इस वीडियो को शेयर कीजिए। घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए और देखते रहिए मेरे चैनल civil engineering chapterwise को। Thank you for watching, have a good day.